Welcome to Study Channel. मेरा नाम है Mohammad Qaiser. आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग के लिए। देर आए दुरुस्त आए, लेकिन अब चीज़ें पटरी पर लौट रही हैं। आज यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग की पहली बैठक है। आज एक बड़ा दिन होने वाला है सभी छात्रों के लिए जो भी शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन का इंतज़ार कर रहे थे, लंबित परीक्षाओं का इंतज़ार कर रहे थे या नई भर्तियों का इंतज़ार कर रहे थे। तो आज सभी बिंदुओं पर चर्चा हो रही है और इस मीटिंग में कुछ बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें डिसाइड हो रही हैं। तो मैंने आपको पहले बताया था कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हो गया है, बोर्ड वगैरह सब कुछ लग गया है। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड वाली बिल्डिंग में नया आयोग को गठित किया गया है। सभी बारह सदस्यों ने ज्वाइन कर लिया है, जिसमें से ग्यारह सदस्यों ने ऑलरेडी कामकाज संभाल लिया था। एक सदस्य थे कीर्ति गौतम और इन्होंने भी कल बुधवार को कार्यभार संभाल लिया है। तो सभी सदस्यों ने अपना कार्यभार इस समय संभाल लिया है। हालांकि अभी परमानेंट जो अध्यक्ष हैं उनकी नियुक्ति नहीं हो पाई, लेकिन कार्यवाहक अध्यक्ष एम पी अग्रवाल जी भी नियुक्त हो गए हैं और आज के बैठक की अगुवाई वही कर रहे हैं। बैठक की अध्यक्षता एम पी अग्रवाल कर रहे हैं, जो कि प्रमुख सचिव थे उच्च शिक्षा विभाग के। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के उप सचिव श्री नवल किशोर जी भी आज की मीटिंग में शामिल हो रहे हैं। तो एक महत्वपूर्ण मीटिंग आज हो रही है और माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड, उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग दोनों का विलय होना है। उसके बाद जो कार्रवाई है वो काफ़ी तेज़ी से आगे देखने को मिलेगी। जो उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग के सभी स्टाफ हैं उन्होंने अभी नए बिल्डिंग में कार्यभार नहीं संभाला है, क्योंकि माध्यमिक वाली बिल्डिंग में नए आयोग का मुख्यालय बनाया गया है। तो सारी चीज़ें अब बहुत जल्दी सेटल हो जाएंगी। आगे कामकाज कैसे होगा, जो लंबित परीक्षाएं हैं उसको कैसे कराया जाए, कब तक कराया जाए, जो नए विज्ञापन हैं वो कब जारी होंगे, इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर आज चर्चा होगी। दो हज़ार बाईस की TGT PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा पर भी चर्चा हो रही है कि इस एग्ज़ाम को कब तक और कैसे कराया जाए। तो आप लोग टेंशन बिल्कुल भी ना लें। देर आया लेकिन दुरुस्त आया, चीज़ें स्लो हुई लेकिन अब आपको सीरियस होने की आवश्यकता है, क्योंकि दो हज़ार बाईस की TGT PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा आचार संहिता के बाद कराया जाएगा। आपके पास ये बचा हुआ दो तीन दिन मार्च में, फिर अप्रैल और मई है, जून जुलाई तक आपकी परीक्षाएं पॉसिबल हैं। तो आप लोग अब सीरियस हो जाइए और अपनी तैयारी करिए। ये न्यूज़ आप देख सकते हैं कि नए आयोग में आज से कामकाज शुरू हो रहा है और इसी वजह से एक महत्वपूर्ण बैठक आज बुलाई गई है। नए आयोग को व्यवहारिक रूप से चलाने के लिए क्या-क्या चीज़ों की आवश्यकता होगी, इसकी सूची बनाई जा रही है। नए आयोग की नियमावली वगैरह सब कुछ तो पहले से क्लियर है, लेकिन प्रैक्टिकल रूप से जब चीज़ें आगे बढ़ेंगी तो कौन-कौन सी चीज़ें हैं, कौन-कौन सी कठिनाइयाँ आएंगी, कौन-कौन से कोर्ट केस वगैरह हैं, जो फाइल्स हैं माध्यमिक की, उच्चतर की या प्राथमिक शिक्षक भर्ती और यूपी टेट से संबंधित जो पीएनपी के पास सामान है, ये सारे के सारे ट्रांसफ़र होंगे नए आयोग में। ठीक है, नए आयोग की वेबसाइट वगैरह बननी है, सबको अपना जिम्मेदारी समझना है। तो ये जो बीच में समय है दो महीने का, इसमें ये सारी चीज़ें हो जाएंगी और आचार संहिता के बाद परीक्षाओं का दौर शुरू होगा। सबसे पहले लंबित परीक्षाओं को कराने का निर्देश शासन की तरफ से आया है, तो लंबित परीक्षाओं को पहले कराया जाएगा, यानी TGT PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर की परीक्षा पहले होगी, उसके बाद कुछ नए विज्ञापन देखने को मिलेंगे। यूपी टेट नए आयोग से होगा, ये आपको पता ही है, पहले यूपी टेट हो जाएगा, उसके बाद ही प्राथमिक शिक्षक भर्ती यानी सुपर टेट के बारे में सरकार विचार करेगी। नई TGT PGT की भर्ती भी आनी है। सरकार लगातार ये दावा कर रही है कि बहुत सारे पद रिक्त हैं। विधानसभा में सरकार का ऑफिशियल बयान है, बीस से पच्चीस हज़ार पद एडेड माध्यमिक विद्यालयों में TGT PGT और प्रधानाचार्य के रिक्त हैं। तो इस साल नहीं तो अगले साल तक नए विज्ञापन TGT PGT के देखने को मिलेंगे और असिस्टेंट प्रोफेसर की भी नई एक भर्ती होनी है। प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर हालांकि कोई पॉजिटिव खबर नहीं है सरकार की तरफ से, लेकिन यूपी टेट को लेकर सरकार हमेशा से प्रतिबद्ध रही है कि यूपी टेट एक कराया जाएगा। यदि इस साल के अंदर यूपी टेट एक हो जाता है तो अगले साल प्राथमिक शिक्षक भर्ती के भी चांसेस रहेंगे। तो आज के बैठक के बाद जो भी अपडेट होगी आपको मैं जानकारी दे दूंगा। आप लोग बस अब लगकर अपनी तैयारी करिए और बाकी का टेंशन छोड़ दीजिए। साथ ही साथ जो प्रारूप नियमावली सोशल मीडिया में काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है, कुछ लोग कह रहे हैं फर्जी है, कुछ लोग कह रहे हैं सही है, तो इसको लेकर आप परेशान मत होइए। इस पर भी आपको अपडेट बहुत जल्दी दिया जाएगा। आज की मीटिंग समाप्त होने के बाद जब ऑफिशियल अपडेट आएगी तो आपको इसके बारे में जानकारी मैं दे दूंगा। और जिस प्रकार से नियमावली पीडीएफ है जो आपने अभी तक देख ही लिया होगा, देखने पर बिल्कुल भी ये नहीं कोई कह सकता कि वो फर्जी है। हमारा मानना है कि वो बिल्कुल सही है। हालांकि ये नियमावली अभी नए आयोग के अधिकारियों के पास नहीं है, इस वजह से इस पर कोई ऑथेंटिसिटी नहीं मिल पाई है। हमने भी आयोग में पता करने की कोशिश की तो यह जानकारी मिली है कि आयोग के पास अभी कोई प्रारूप नियमावली प्राप्त नहीं है और इसी वजह से कुछ लोग कह रहे हैं कि ये फर्जी है, लेकिन ऐसा नहीं है, फर्जी तो नहीं है, लेकिन ये प्रारूप ही है, ये आप समझिएगा ड्राफ्ट ही है जिसमें अभी भी बदलाव संभव है और इस पर भी आज चर्चा होगा, क्योंकि TGT PGT में एज लिमिट को लेकर प्रारूप नियमावली में बताया गया है कि अपर एज लिमिट चालीस साल होगी। एग्जाम पैटर्न में अब आपके विषय के साथ जीएस भी पूछा जाएगा, प्रोबेशन पीरियड दो साल होगा, किस प्रकार से प्रमोशन होंगे, किस प्रकार से पद भरे जाएंगे, ये सारी चीज़ें हैं प्रारूप नियमावली में और ये फर्जी नहीं हो सकती। कोई फर्जी नोटिस अगर एक पेज का होता है, यदि कुछ लोग उसे बैठकर टाइप करते हैं और फर्जी वायरल करते हैं, एक पेज के नोटिस में दस गलतियां पकड़ी जाती हैं। इतनी बड़ी पीडीएफ फाइल है और इसमें कहीं पर भी आपको कोई मिस्टेक नहीं दिखेगी। तो इसको लेकर भी आपको जल्दी अपडेट दिया जाएगा। बाकी एग्जाम पैटर्न वगैरह जो भी बदलाव हैं वो नए विज्ञापन में देखने को मिलेंगे और जो लंबित परीक्षाएं हैं, जो विज्ञापन पहले से जारी हो चुका है, वो अपने ही नियमावली, अपने ही विज्ञापन के शर्तों के आधार पर पूरा होगा, तो उसमें कोई भी बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। यानी कि दो हज़ार बाईस वाले TGT PGT में एग्जाम पैटर्न बिल्कुल सेम रहेगा, सिर्फ आपका विषय पूछा जाएगा। पीजीटी में इंटरव्यू का प्रावधान पहले था तो वो होगा। नई नियमावली में पीजीटी से इंटरव्यू हटाने पर विचार हो रहा है। तो यही कुछ महत्वपूर्ण अपडेट थी आज के इस वीडियो में। वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना और हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching.